और इस बीच बीजेपी प्रवक्ता संबित पात्रा ने राहूल गांधी पर बड़ा हमला बुला है। राहूल के चलते पंजाब में संकट पैदा हुआ। ये कहा उन्होंने कॉंग्रेस में मात्व कांग्षा की लड़ाई चल रही है दरसल। कोई कॉंग्रेस नेता पंजाब के बारे में नहीं सोच रहा। पंजाब की सुरक्षा सबसे बड़ा सवाल है, स्थिर्था बहुत जरूरी है। और कहीं न कहीं राहूल गांधी के इस असफलता को छिपाने के लिए कॉंग्रेस पार्टी ने जिस प्रकार से पत्रकारिता और पत्रकारों पर हमला करना आरंब किया है। यह अपने आग में दुखद है, सोचनीय हैं और चिंता जनक है।